हेलो दोस्तों, वैसे तो आपने कई प्रकार से सूजी का हलवा खाया होगा। आज मैं आपके लिए बिल्कुल ही अलग तरीके से ये हलवे की रेसिपी लेकर आई हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है और इतना टेस्टी ये हलवा बन के तैयार होता है, कोई बोल ही नहीं सकेगा कि ये सूजी से बन के तैयार होता है, मतलब हुआ है। इसका टेस्ट बिल्कुल ही मूंग की दाल की हलवे की तरह ही आएगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये हलवा दानेदार बन के तैयार होता है। वैसे मैं आपको बता दूँ, ये मैंने नवरात्रि में पूजा के लिए बनाया था, दुर्गा माँ की पूजा के लिए, लेकिन मैं आपको बाद में ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो चलिए फिर इसको झटपट से बना ही डालते हैं।
इसको बनाने के लिए आधा कटोरी मैंने सूजी ली है। आप अब कितनी भी क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, कोई सी भी सूजी ले सकते हैं। और इसके बाद ही एक कटोरी मैंने इसमें गर्म दूध डाल दिया है। तो गर्म दूध अगर आप ऐड करते हैं ना तो 10 मिनट तक ही इसको रेस्ट कराएँ। अगर आप नॉर्मल दूध ऐड करते हैं तो इसको कम से कम आधा से एक घंटे के लिए रेस्ट कराएँ। और जैसे ही आपको मतलब लगे कि ये देखिए इस सूजी ने अच्छा खासा दूध सोख कर लिया है, तो बस अब चलिए अगली प्रोसेस पूरी करते हैं। तो इसमें कुल मिला के घी की थोड़ी ज़्यादा ही ज़रूरत रहती है, यानी कि जितनी सूजी ली है ना उतना ही घी लेना पड़ता है। तो अभी मैंने तीन चम्मच इसमें घी डाल दिया है। धीरे धीरे करके जैसी ज़रूरत पड़ती जाएगी मैं घी भी इसमें ऐड करती जाऊँगी। आप ये देखिए मैंने सूजी डाल दी है, सूजी और दूध, और दोनों को मैं जब तक चलाती रहूँगी जब तक कि ये अच्छा खासा दानेदार बनके तैयार नहीं होता है। तो ये देखिए मैं इसको बराबर से ही इसी तरह से ही चलाती रहूँगी। बहुत ही झटपट ये हलवा बनके तैयार तो होता ही है, साथ में जो नॉर्मल आप हलवा बनाते हैं ना उनसे तो मतलब उस हलवे से तो कई गुना ज़्यादा ये टेस्टी रहता है। और ये देखिए जैसे ही इस तरह से ये बनकर तैयार हो जाए, इसमें आप एक से जब एक से दो चम्मच फिर से भी घी डाल सकते हैं, जैसे मैं डाल रही हूँ। बीच बीच में ही आप इसी तरह से ही घी डालते रहें और इसको बराबर से ही चलाते रहें। आपको ध्यान रखना है गैस की फ्लेम आपको मीडियम ही रखना है, मीडियम फ्लेम पर ही बना के तैयार करना है। अब इसमें मैं भुने हुए चने का पाउडर ये डाल रही हूँ। तो दो चम्मच मैंने ये इस तरह से पाउडर डाला है, इसी तरह से ही भर के। इससे बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास भुने हुए चने का पाउडर ना हो तो आप इसमें बेसन ऐड कर सकते हैं, लेकिन बेसन आप पहले ही ऐड कर दें। जैसे ही आप देखें कि सूजी थिक हो गई है, जैसे डो फॉर्म में आ गई थी, उसी तरह से ही मतलब उसी टाइम ही आप उसमें बेसन डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें रोस्टेड किया हुआ बेसन डाल सकते हैं इसी टाइम पर, बिल्कुल ही परफेक्ट रहेगा बेसन। लेकिन आप ज़रूर ऐड करें, कलर तो अच्छा आता ही है, साथ में टेस्ट तो बहुत ही गजब का आता है। इसमें फिर से मैंने एक चम्मच और घी डाल दिया है। तो मैंने आपको बताया है कुल मिला के उतना ही घी ऐड होना है जितना कि सूजी थी। और इसको मैं बीच बीच में इसी तरह से ही चलाती रहूँगी। थोड़ी ही देर में ये इसका कलर चेंज हो जाता है और देख सकती हैं आप कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है दानेदार। मेरे पास ये शुगर सिरप रखा हुआ है, तो एक कटोरी मैं शुगर सिरप ले रही हूँ। अगर आपके पास ना हो तो जितनी आपने सूजी ली है ना उस मतलब उससे थोड़ी सी ज़्यादा ही चीनी लें और एक कटोरी पानी लें। चीनी घुलने तक बराबर से ही चलाते रहें। उसमें इलायची का पाउडर, केसर के धागे आप भी डाल सकते हैं। और जब चीनी अच्छे से घुल जाए थोड़ी सी एक से दो मिनट तक और चलाएं, और जब तक आपको ये शुगर सिरप बनाकर तैयार करना है। और ये देखिए मैंने शुगर सिरप इसमें डाल दिया है।
और थोड़ी देर तक इसको इसी तरह से ही चलाती रहूँगी। मज़ेदार ये दानेदार ये हलवा तैयार होने ही वाला है। हो ही नहीं सकता कि आपके घर में किसी को पसंद ना आए।
और ये देखिए, थोड़ी ही देर में इसमें थिकनेस आने लगेगी और ये हलवा दानेदार बन के तैयार होता है। आपने नॉर्मली सूजी का हलवा कई प्रकार का खाया होगा, दानेदार हलवा तो नहीं खाया होगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। लास्ट में एक ही चम्मच घी बचा हुआ था, वो भी मैंने डाल दिया है और जैसे ही ये हलवा पैन छोड़ने लगा, मैं गैस की फ्लेम ऑफ करके इसको सर्व कर दूँगी। तो आप चाहें तो इसमें सेलो फ्राई किए हुए या फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। मैं ऊपर से ही डालूँगी और नहीं भी डालें तो कोई बात नहीं, ये इसी तरह से ही बहुत ही पसंद आएगा। आपके यहाँ कोई रिश्तेदार आ जाएँ या फिर प्रसाद में लगाना चाहें या फिर बच्चों के लिए बनाना चाहें, ये बेस्ट हलवा रहेगा। यकीन मानिए, आपने सूजी का हलवा तो कई प्रकार का खाया होगा, ऐसा हलवा तो शायद नहीं खाया होगा। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन इसका टेस्ट आता है। और ये आपको पता है, अगर आप इसी तरह से सारी टिप्स फॉलो करते हैं तो आपका हलवा बहुत ज़्यादा बेस्ट हलवा बन के तैयार हो जाएगा। तो कैसा लग रहा है जो बताएँ, कोई सजेशन हो तो ज़रूर दें, कमेंट करके जो बताएँ कि क्या आपने भी इस तरह से पहले हलवा बनाया है या आप किस तरह से हलवा बनाकर तैयार करते हैं। अपनी रेसिपी मुझसे ज़रूर शेयर करें। अगर आपको पसंद आता है तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। कोई सजेशन हो तो ज़रूर दें। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.